Hello everyone, hello dear student, आप सभी का स्वागत है Bankers Ground यूट्यूब चैनल पर। आज हम बात करने वाले हैं 10 मिनट 10 सवाल, यानी banking और finance से रिलेटेड अगर आप तैयारी कर रहे हैं, Bank Exams 2024 में क्रैक करना चाहते हैं, सेलेक्ट होना चाहते हैं ibps po, ibps clerk में, ibps के आरआरबी एग्जाम या फिर sbi बेस्ड एग्जाम के अंदर, तो आपको इस सीरीज को कंप्लीट करना होगा, क्योंकि यहाँ 10 सवाल जो 10 मिनट में कराए जाएंगे ये एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं जल्दी से, क्या कुछ सवाल इंपॉर्टेंट है आज के लिए। पहला सवाल देखेंगे हमारे पास, जब बैंक अपने द्वारा दिए गए ऋण की वसूली करने में सक्षम नहीं होते तो ऋण को किस रूप में वर्गीकृत किया जाता है? इसका सीधा सा मतलब ये है कि जनरली आप जानते हैं बैंक क्या करते हैं सर, डिपॉजिट्स को एक्सेप्ट करते हैं, स्वीकार करते हैं और हमें लोन और एडवांस के रूप में प्रोवाइड करते हैं। लेकिन जब कोई लोन लेता है कोई व्यक्ति या कोई कंपनी और उसको रीपे नहीं करता, उस बैंक को अदा नहीं करता, चुकाता नहीं है, तो उस लोन को ही क्या कहा जाता है, याद रखिएगा, उसको नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स कहा जाता है, उसी को बैड लोन कहा जाता है। और जनरली तौर पर यह बैड लोन कंसीडर किया जाता है 90 डेज के बाद, यानी कि जो एनपीए होने का ओवर ड्यू टाइम होता है वो 90 डेज का होता है, एंड then उसके बाद इसकी रिकवरी प्रोसेस शुरू होती है। लेकिन सबसे पहले इंपॉर्टेंट याद रखना है कि जब कोई भी लोन, कोई भी ऋण की वसूली करने में सक्षम नहीं होता है बैंक किसी भी लोन को, तो उसी को नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स कहा जाता है, एनपीए कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, यदि ग्राहक को की अवधि के भीतर बैंक से कोई उत्तर नहीं मिलता, यानी कि बैंक की तरफ से कोई रिप्लाई नहीं मिलता है, तो वह banking लोकपाल के पास शिकायत कर सकता है। देखिए, इसको याद रखिएगा कि बैंक में एक प्रोसेस होता है कि अगर बैंक में आपके साथ कोई भी फ्रॉड हुआ है, कोई मिसबिहेव हुआ है, कोई एक्स्ट्रा चार्जेस कट किए गए या किसी भी तरह से आपका हरासमेंट हुआ है, तो आप बैंक के खिलाफ शिकायत कर सकते हैं। लेकिन पहले ही शिकायत बैंक मैनेजर को करनी होगी। बैंक मैनेजर को आप लिखित में शिकायत करेंगे और अगर आपकी शिकायत को वो रिजॉल्व नहीं करता है इश्यूज को, और 30 दिन के अंदर, ध्यान रखिएगा इस सवाल को, 30 दिन के अंदर वो अगर आपको रिप्लाई नहीं करता है तो इस केस में आप उस कंप्लेंट को फॉरवर्ड कर सकते हैं banking ऑम्बड्समैन यानी कि इंटीग्रेटेड ऑम्बड्समैन के पास। तो यहाँ सही सवाल का जवाब क्या होने वाला है इसके अंदर याद रखिएगा कि एक महीने या 30 दिन का समय होगा बैंक मैनेजर को उत्तर देने के लिए। उसके बाद आप इस शिकायत को banking ऑम्बड्समैन के पास कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं भाई। चलिए भाई आगे देखिएगा, भारत के विदेशी मुद्रा कोषों का संरक्षण कौन करता है? भारत का जो फॉरेन रिजर्व है, आप जानते हैं भारत इस समय दुनिया का चौथा हाईएस्ट फॉरेन रिजर्व वाला देश है। लगभग साढ़े छह सौ बिलियन डॉलर है भारत का फॉरेन रिजर्व। इसमें गोल्ड भी है, विदेशी करेंसियां भी है, इसमें एसडीआर भी है और आईएमएफ के पास जो रिजर्व है वो भी इंक्लूड है। लेकिन इसको मैनेज करना ये किसकी कस्टडी में होगा? तो याद रखिएगा हमेशा विदेशी भंडार जो होगा वो भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई की कस्टडी में होगा।
अगला क्वेश्चन है, ग्रीन banking का अर्थ क्या होता है? ग्रीन banking किसे कहा जाता है? चलिए भाई सोचिएगा इस बात को ध्यान से, ग्रीन banking किसे कहते होंगे? देखो ग्रीन के दो ही मतलब होते हैं, या तो एग्रीकल्चर से रिलेट करता हुआ या एनवायरमेंट से रिलेट करता हुआ। एग्रीकल्चर से या एनवायरमेंट से रिलेटेड होगा जो उसको ग्रीन कहा जाए, यानी कि बैंकों के द्वारा जो finance किया जाता है, जो फंड प्रोवाइड किया जाता है, जो लोन दिया जाता है, जो इन्वेस्टमेंट किया जाता है, वो ऐसे प्रोजेक्ट में हो जो कि एनवायरमेंट फ्रेंडली हो, इको फ्रेंडली हो जनरली तौर पर, उसी को कहा जाता है ग्रीन banking करना। यानी कि अगर सवाल ये पूछता है कि ग्रीन banking क्या होगी, तो आप कहोगे बैंकों द्वारा finance करना एनवायरमेंट फ्रेंडली प्रोजेक्ट्स के अंदर, इसी को ग्रीन banking कहा जाता है। अगला सवाल है हमारे पास, करेंसी एंड finance पर वार्षिक रिपोर्ट का प्रकाशन किया जाता है किसके द्वारा? तो करेंसी एंड finance के नाम पर एक वार्षिक रिपोर्ट हर साल लाई जाती है और इस रिपोर्ट को कौन लेकर आता है? देखिए हमारे पास ऑप्शंस भी हैं, लेकिन आप जानते हैं करेंसी यानी कि मनी और इसको रिलीज करना, इश्यू करना जो होता है वो आरबीआई की मोस्टली रिस्पॉन्सिबिलिटी है। कुछ चीजें हैं जैसे कि कॉइन्स हैं और वन रुपी नोट है, ये वित्त मंत्रालय करता है, finance मिनिस्ट्री करती है भारत सरकार की, लेकिन ज्यादातर इश्यू जो है वो आरबीआई ही करता है। तो करेंसी एंड finance जो एक एनुअल रिपोर्ट है किसके द्वारा लाई जाती है? आरबीआई के द्वारा इसे लाया जाता है। बात बिल्कुल क्लियर हो रही है भाई यहाँ तक। चलिए अगला पॉइंट देखिएगा ध्यान से, निम्नलिखित में कौन सा कार्य व्यापारिक बैंक का नहीं होगा? कोई भी बैंक यानी कि कोई भी कमर्शियल बैंक जिसे हिंदी में व्यापारिक या वाणिज्यिक बैंक कहा जाता है, इसका कार्य नहीं होगा। सोचिएगा ध्यान से। देखो जनरली तौर पर बैंक जितने भी काम करते हैं, याद रखो उनको हम प्राइमरी और सेकेंडरी में क्लासिफाई कर सकते हैं, लेकिन जो बैंक हैं वो एक्सेप्ट करते हैं हमारे डिपॉजिट्स को, यानी हमारे जो भी प्रकार का जमा होना है सेविंग में, करंट में, एफडी में, आरडी में, उसको एक्सेप्ट कर लेते हैं, हमें लोन और एडवांस प्रोवाइड करते हैं, वो चेक भी इशू करते हैं, डिमांड ड्राफ्ट भी इशू करते हैं, वो कार्ड्स भी इशू करते हैं बैंक वाले, फंड ट्रांसफर के ऑप्शंस भी देते हैं बैंक। ये सारे काम बैंक करते हैं। और बैंक में आजकल लॉकर की फैसिलिटी भी होती है, बैंक में इन्वेस्टमेंट भी हो रहा होता है आजकल, बैंक में इंश्योरेंस भी सेल किया जाता है। ये सारे बैंक के प्राइमरी और सेकेंडरी दोनों तरह के काम हैं। लेकिन सवाल यहाँ पूछा गया है बैंक का काम नहीं है, तो याद रखना करेंसी इश्यू करना बिल्कुल ये काम बैंक का नहीं हो सकता, क्योंकि करेंसी को इश्यू करने का काम जो है वो तो आरबीआई का है सर, यही वो काम है जो बैंक नहीं करते। क्योंकि क्रेडिट क्रिएशन करने का मतलब है जो डिपॉजिट बैंक में आता है इसको लोन के रूप में, एडवांस के रूप में प्रोवाइड करना, इन्वेस्टमेंट कर देना, ये मार्केट में जो मनी का फ्लो क्रिएट करता है सर, उसी को क्रेडिट क्रिएशन करना कहा जाता है। इसका मतलब ये है कि चेक इश्यू करते हैं, क्रेडिट क्रिएशन करते हैं, लेकिन करेंसी इश्यू नहीं करते हैं।
न्यूनतम आरक्षित प्रणाली के तहत भारतीय रिजर्व बैंक को सोने और विदेशी मुद्रा भंडार में कितनी राशि रखने की आवश्यकता होती है? यानी कि सोने में और विदेशी मुद्रा भंडार के लिए जो भारतीय रिजर्व बैंक के पास रखना होता है, देखिए जो विदेशी भंडार है वो 600 बिलियन डॉलर, साढ़े छह सौ बिलियन डॉलर है, वो अलग कहानी। करेंसी इशू करने के लिए देखो आरबीआई एक्ट 1934 है और उसके सेक्शन 33 में मेंशन है कि आरबीआई को मिनिमम रिजर्व सिस्टम होता है जिसके तहत 200 करोड़ रुपए जो हैं वो रिजर्व करने होते हैं, 200 करोड़ रुपीस। उसमें गोल्ड भी हो सकता है, उसके अंदर फॉरेन करेंसीज हो सकती हैं, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज हो सकती हैं। ये कुल मिलाकर 200 करोड़ होगा। गोल्ड की वैल्यू इसमें से 115 करोड़ की होगी, 115 करोड़ गोल्ड होगा, 85 करोड़ की फॉरेन करेंसी गवर्नमेंट सिक्योरिटी, यानी इसका मतलब है कि 200 करोड़ का रिजर्व होगा तभी आरबीआई करेंसी इश्यू कर सकता है। अगला क्वेश्चन क्या देखेंगे, आरबीआई को आधिकारिक तौर पर अंतिम उपाय का ऋणदाता कहा जाता है, बताइए क्यों? देखो ये बात तो कंफर्म हो गई कि अगर पूछे कि अंतिम उपाय का ऋणदाता यानी लेंडर ऑफ लास्ट रिजॉर्ट किसे कहा जाता है, आप कहोगे सर आरबीआई को कहा जाता है, ये कंफर्म है, लेकिन ऐसा क्यों? देखो जब बैंक संकट में होते हैं, जब बैंक मुश्किल घड़ी में होते हैं, जब बैंक परेशानी में होते हैं फाइनेंशियली, तो उनकी मदद आरबीआई करता है। बैंक ही हैं जो आरबीआई से पैसा उधार लेते हैं और इसीलिए आप ये कह सकते हैं कि आरबीआई जो है वो एक अंतिम ऋणदाता है बैंकों के संकट में उनको प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करने के लिए, सॉल्व करने के लिए। यानी आरबीआई बैंकों को वित्तीय संकट में उबरने में, ओवरकम करने में उस क्राइसिस को मदद करता है। इसीलिए इसे जमा की गई राशि से अधिक राशि निकालने की अनुमति देने के रूप में जाना जाता है। किस चीज की बात हो रही है? देखो हमारे पास एक अकाउंट होता है जिसे करंट अकाउंट कहा जाता है और इस करंट अकाउंट के अंदर क्या है, जितना हमारे अकाउंट में बैलेंस है हम उससे ज्यादा भी विड्रॉल कर सकते हैं। यानी अगर आपके अकाउंट में पचास हजार है और आप किसी को सत्तर हजार का चेक इश्यू करते हैं या सत्तर हजार विड्रॉल करते हैं, तो करंट अकाउंट में आप एक लिमिट तक एक्स्ट्रा विड्रॉल कर सकते हो और ये आपको बाद में रीपे करना होगा, यानी बैंक को पे करना होगा और उसके charges bank to bank vary करते हैं, लेकिन चार्जेस देने होंगे। अब यहां पर याद रखिएगा, इस एक्स्ट्रा निकालने वाले अमाउंट को हम ओवरड्राफ्ट कहते हैं, इसलिए हर करंट अकाउंट की एक ओवरड्राफ्ट लिमिट होती है। और आज का आखिरी सवाल है कि एक नॉन banking finance कंपनी जो है वो क्या नहीं कर सकती। देखो हमने बैंक भी पढ़ने हैं और एनबीएफसी भी पढ़ने हैं। बैंक वो होते हैं जो हमें डिपॉजिट लेते हैं, लोन प्रोवाइड करते हैं, और एनबीएफसी वो होते हैं जो आरबीआई से लाइसेंस banking का नहीं लेते, लेकिन आरबीआई के द्वारा वो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के रूप में काम करते हैं। देखो एनबीएफसी वाले जो होते हैं वो लोन दे सकते हैं, वो जमा भी कर सकते हैं, लेकिन याद रखना वो जमा वो कर सकते हैं जो हमारा टाइम डिपॉजिट होगा। जैसे बैंक में एफडी और आरडी ओपन होती है, उसे टाइम डिपॉजिट कहते हैं। बैंक एफडी और आरडी तो कर सकते हैं एनबीएफसी जो है, लेकिन वो डिमांड डिपॉजिट यानी सेविंग और करंट अकाउंट ओपन नहीं कर सकते, वो किसी को चेक इशू नहीं कर सकते, वो किसी को कार्ड इशू नहीं कर सकते, वो फंड ट्रांसफर की फैसिलिटी नहीं दे सकते। ये सारे सेविंग और करंट में काम होते हैं और ये सेविंग करंट एनबीएफसी नहीं कर सकते। यानी एनबीएफसी वाले लोन दे सकते हैं, एनबीएफसी वाले इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, एनबीएफसी वाले उधार ले सकते हैं, उधार दे सकते हैं, वो डिमांड डिपॉजिट जो है वो नहीं कर सकते हैं। याद रखिएगा, क्योंकि सवाल में पूछा है एनबीएफसी क्या नहीं कर सकते और वो चेक जारी नहीं कर सकते, ये बात सही है। डिमांड डिपॉजिट कर सकते हैं, ये बात गलत है, मैंने कहा वो सिर्फ टाइम डिपॉजिट कर सकते हैं। तो होपफुली आज की इस क्लास में आपको बहुत सारे बेहतरीन सवाल जो बिल्कुल एग्जाम ओरिएंटेड हैं, इससे पहले के एग्जाम्स में पूछे गए हैं और होपफुली आपके एग्जाम में भी पूछे जाएं। तो अगर ये सीरीज आप कंटिन्यू करते हैं और इस सीरीज को पूरा कर लेते हैं लास्ट तक, तो होपफुली आप बहुत सारे सवालों को सीख जाएंगे और इस बार 2024 में आपके सिलेक्शन को कोई नहीं रोक सकता है फिर। और जीए वो सब्जेक्ट है जहां पर आप सिर्फ सिलेक्शन के लिए नंबर नहीं ला सकते, बल्कि अपनी रैंक को बेहतर कर सकते हैं, क्योंकि यहां पर आप 40, 50, 60 या 80 जितने भी नंबर की जीए आपके एग्जाम में आ रही है, अलग-अलग एग्जाम में अलग-अलग मार्क्स की है, उसमें सबसे ज्यादा नंबर जीए में ला सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर 10 मिनट 10 सवाल के डे 2 में। Thank you everyone.